Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग correlation को आगे बढ़ाएंगे और आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं उसका नाम है स्कैटर डायग्राम। ठीक है, हालांकि ये इतना इजी टॉपिक था तो मुझे लगा शायद वीडियो नहीं बनानी चाहिए इस पर, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि समझाना तो ज़रूरी है, चाहे मैं ऑफलाइन समझाऊं या ऑनलाइन समझाऊं, तो समझाना तो मुझे ऑफलाइन के केस में भी पड़ता ही है सबको, तो मुझे ऑनलाइन भी समझाना चाहिए इस टॉपिक को। हालांकि बहुत ईजी है, आप पाँच मिनट के अंदर इसे इजीली समझ लोगे। सो गाइस स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए। फॉर न्यू मोर वीडियोस आप बेल आइकन प्रेस कर सकते हो। और इसके अलावा क्या कहना था, यस, आप अपने डाउट मेरे से youtube या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, वहाँ पूछ सकते हो। Any time you can message me. आपका कोई भी क्वेरी है अकाउंट से रिलेटेड, बिजनेस Economics से रिलेटेड, तो आप वहाँ पे मैसेज ड्रॉप कर सकते हो। अब हम गाइस correlation में जो टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है स्कैटर डायग्राम, जो कि बहुत आसान टॉपिक है। देखो होता क्या है, हम लोगों के पास ग्राफ होता है, वो हमें कुछ सीरीज गिवन होगी, मतलब आपको एग्जाम में कोई भी सीरीज देंगे एक्स और वाई। आपको पता है correlation के लिए गाइस बेसिक वीडियो जरूर देखना ताकि कंसेप्ट समझ आ सके, एंड वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसलिए बोल रही हूँ, ठीक है। तो हमें दो सीरीज गिवन होती है, हमें उसे ग्राफ पे प्लॉट करना होता है। जब आप उसे ग्राफ पर उन सीरीज के नंबर्स को डालते हो और आपको एक स्ट्रेट लाइन बनती हुई नजर आती है, तो उसे आप परफेक्ट correlation, यानी कि आपको पता है correlation का आंसर कितना आना चाहिए, जीरो से वन के बीच में। अगर आपका पॉजिटिव वन आंसर आ रहा है, यानी कि प्लस में आ रहा है और एक आ रहा है, तो आपका ग्राफ कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है, और इसे हम पॉजिटिव correlation कहते हैं। अगर हमारा ग्राफ स्ट्रेट लाइन ही है बट डाउनवर्ड है, यानी कि एक चीज हमारी डिक्रीज हो रही है तो दूसरी चीज हमारी बढ़ रही है, ठीक है, तो इसे हम नेगेटिव correlation यानी कि परफेक्ट नेगेटिव correlation कहते हैं। हमारा आंसर क्या होगा, माइनस वन। यहाँ पे कुछ भी आसपास कोई हमारी, मतलब आप कह सकते हो कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं हो रही है, हर एक पॉइंट अलग-अलग दिशाओं में है, नो correlation, ठीक है। तो जब हमारी लाइन प्रॉपरली स्ट्रेट लाइन में कन्वर्ट हो जाती है तो, तो उसे हम पॉजिटिव correlation या नेगेटिव correlation कहते हैं। हाई डिग्री किसे कहते हैं गाइस, जो पॉइंट्स है वो आसपास ही हैं, हाई डिग्री। लो डिग्री किसे कहेंगे, पॉइंट्स काफी दूर हैं, लो डिग्री। और जब पॉइंट्स बहुत ही अलग-अलग दिशाओं में हैं तो नो correlation, ठीक है। अब हाई डिग्री पॉजिटिव correlation भी हो सकता है, हाई डिग्री आपका नेगेटिव भी हो सकता है कि आसपास पॉइंट होंगे, ज्यादा दूर नहीं है। और जब थोड़ी ज्यादा दूरी पर है तो लो डिग्री correlation. ये होता है हमारे स्कैटर डायग्राम। अब मैं आपको बना के दिखाती हूँ कि कैसे इसे बनाते हैं। तो नॉर्मल आपको ग्राफ तो पता है कि लाइक इस तरीके से होता है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस होता है, जीरो से हम स्टार्ट करते हैं। अब पहले मैं एक्स एक्सिस को प्लॉट कर दूँ, टू फोर सिक्स एट टेन, और यहाँ पर है फाइव ten, fifteen, twenty and twenty five. तो आप देखोगे कि दोनों ही इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और दोनों के जो पॉइंट्स हैं एंड सिक्स uh, का फिफ्टीन है। तो ये एक स्ट्रेट, मतलब मेरी स्ट्रेट लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो रही है, ये एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म कर रहे हैं, तो पॉजिटिव correlation है। वो आपको नंबर यहाँ पर थ्री फोर फाइव कुछ भी दे सकते हैं, बट आपको उसे उसके अकॉर्डिंगली ग्राफ पे प्लॉट करना आना चाहिए, जो कि हमने अपनी टेंथ क्लास में भी सीखा है ग्राफ को कैसे बनाते हैं, राइट। तो बस आपको ग्राफ पे प्लॉट करना है और आपका स्कैटर डायग्राम तैयार हो जाएगा, राइट। और अगर उन्होंने इसके साथ कुछ टर्म्स दे रखी है, लाइक कोई एज, लाइक उन्होंने ब्रैकेट में कह रखा है कि ये एज है, ये नंबर ऑफ पर्सन्स है, तो आपको वो ज़रूर मेंशन करना, अदरवाइज ग्राफ के मार्क्स कट जाएंगे। ग्राफ आपका प्रॉपरली नीट एंड क्लीन होना चाहिए, जिसमें अगर नीट एंड क्लीन नहीं होगा टीचर अगेन आपके मार्क्स काट लेगी। Neat and clean with full information होना चाहिए कि आप एक्स एक्सिस पर आखिर मेंशन कर क्या रहे हो, वाई एक्सिस पर आखिर आप मेंशन क्या कर रहे हो, तो वो भी आपको बताना है। और इस तरीके से आपका स्कैटर डायग्राम का टॉपिक बहुत आसान सा था गाइस, जो हो गया है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम karl pearson के फॉर्मूलेज को समझेंगे प्लस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Thank you.